अस्सलाम वालेकुम बच्चों, आज का हमारा टॉपिक क्लास 10th का चैप्टर नंबर 10 गैसियस एक्सचेंज का लेक्चर नंबर 4 है और इस लेक्चर नंबर 4 का जो टॉपिक है वो है Respiratory disorders. Respiratory disorder से मुराद के वो बीमारियां जो रेस्पिरेटरी सिस्टम से रिलेटेड होती हैं, वो बीमारियां जो रेस्पिरेटरी सिस्टम से रिलेट करती हैं, ठीक है। There are number of respiratory disorders which affect people. बेशुमार respiratory disorders हैं जो लोगों पर असरअंदाज होते हैं, ठीक। और पाकिस्तान में the percentage of such disorders is particularly high in Pakistan. और पाकिस्तान में respiratory disorders की शरह बहुत ज़्यादा है। पाकिस्तान में बहुत ज़्यादा respiratory disorders होते हैं। क्यों? क्योंकि it is due to the more concentration of air pollutants not only in the urban but also in the rural atmosphere. तो पता लगा कि पाकिस्तान में respiratory disorders, लंग्स की बीमारियां इसलिए ज़्यादा हैं क्योंकि एयर पॉल्यूटेंट्स में एयर पॉल्यूटेंट्स की बहुत ज़्यादा कंसंट्रेशन मौजूद है। हमारी हवा में आलूदगी है, हमारी हवा में ऐसी चीज़ें हैं, ऐसे केमिकल्स हैं जो हवा को आलूदा कर रहे हैं। और कौन सी चीज़ पॉल्यूटेड कब होती है? तो पॉल्यूटेड तब होती है जब उस चीज़ की बायोलॉजिकल प्रॉपर्टीज़ पर फ़र्क पड़ जाए। यानी अगर हवा मेरे लिए सेहतमंद है तो अगर वही हवा मेरे लिए हार्मफुल हो जाएगी किसी केमिकल के मिलने की वजह से, तो वो हवा पॉल्यूटेड कहलाएगी। और पॉल्यूशन की वजह जो केमिकल्स होते हैं उन्हें एयर, उन्हें पॉल्यूटेंट्स कहते हैं। तो हवा के, हवा को पॉल्यूट करने वाले एजेंट्स को एयर पॉल्यूटेंट्स कहेंगे, ठीक। Next point number 4, some of the important respiratory disorders are described next. अब हम चंद respiratory disorders के बारे में जिक्र करने लगे हैं, ठीक है बच्चों। पहली जो बीमारी है वो है bronchitis. ये पहली बीमारी है जी bronchitis. तो ये मैं आपको इसकी फोटोग्राफ दिखाऊं, ये देखो बेटा, नॉर्मल ब्रोंकाई या ब्रोंकियोल्स, ये देखें इनका ल्यूमन इतना चौड़ा होता है, यानी कि नॉर्मल जो ट्यूब है, जो ब्रोंकस की जो ट्यूब है या ब्रोंकियोल्स की जो ट्यूब्स हैं, ये चौड़ी हैं, ये वाइड हैं, इनका ल्यूमन ज़्यादा है, ज़्यादा हवा पास हो सकती है इनमें से। जबकि bronchitis के इन्फेक्शन के बाद क्या होगा कि ये ब्रोंकाई या ब्रोंकियोल्स ये सूज जाती हैं, इनकी जो एपिथेलियल लाइनिंग है इसमें सोजन हो जाएगी, इसमें स्वेलिंग हो जाएगी। जब वो स्वेल्ड हो जाएगा तो क्या होगा, ये जो पैसेज वे है ये नैरो हो जाएगा, पैसेज वे नैरो हो जाएगा, इसका ल्यूमेन तंग पड़ जाएगा, इसका ल्यूमेन तंग पड़ जाएगा। ठीक। Bronchitis is the inflammation. बेटा इन्फ्लेमेशन में अगर कोई आपको कोई कट लगा है, अब उस कट एक दिन तो वो ठीक रहा है, लेकिन अगले दिन अगर उसमें स्वेलिंग हो गई है, उसमें पेन हो रही है, उसके इर्द गिर्द रेडनेस हो गई है और उसमें से हीट निकल रही है, तो आपने कह देना है कि नहीं जी मेरे कट में इन्फ्लेमेशन हो गई है। तो इन्फ्लेमेशन का जो वर्ड है it is used for swelling, redness, evolution of heat and obviously pain. तो bronchitis is the inflammation of bronchi या ब्रोंकियोल्स। तो ब्रोंकाई या ब्रोंकियोल्स में स्वेलिंग हो चुकी है और पेन है। उससे क्या होगा, it results in excessive secretion of mucus. तो बेटा एपिथेलियल लाइनिंग में म्यूकस सेक्रीटिंग ग्लैंड्स है ना, और हेयर भी थे जो डस्ट पार्टिकल्स वगैरह को रोक लेते थे। तो अब क्या होगा कि एयर पैसेज वे की जो लाइनिंग है वो एक्सेसिव सिक्रीशन ऑफ म्यूकस कर देगी। जब एक्सेसिव सिक्रीशंस ऑफ म्यूकस होंगी ट्यूब्स में, तो उससे क्या होगा कि ट्यूब्स में, अच्छा, एक्सेसिव सिक्रीशन ऑफ म्यूकस के साथ साथ ट्यूबुलर वॉल्स की बड़ी जबरदस्त स्वेलिंग हो जाएगी। अब बेटा स्वेलिंग भी हो गई है और उसके बाद ट्यूब की जो वॉल्स हैं उसके ऊपर म्यूकस भी ज्यादा है, तो म्यूकस और स्वेलिंग की वजह से नैरोइंग ऑफ द ट्यूब्स हो जाएगी, ट्यूब्स बिल्कुल नैरो हो जाएंगी।
नैरो से मुराद उसका ल्यूमेन कम हो जाएगा। Let's see the diagram again कि ये देखो इसका ल्यूमेन काफी खुला है, ट्यूब काफी खुली है, जबकि उसकी स्वेलिंग के बाद उसका जो ल्यूमेन है वो बिल्कुल कम हो गया है और हवा बड़ी दिक्कत से गुजरेगी। इसकी वजह क्या होती है? तो bronchitis की वजह वायरसेस हो सकती हैं और वायरल bronchitis तो दवाइयों से भी नहीं ठीक होता, और फिर डॉक्टर्स इंतज़ार करते हैं कि सेवन टू एट डेज हो जाएं और इम्यूनिटी खुद ही इस वायरस को ख़त्म कर ले, लेकिन फिर भी वो एंटी इन्फ्लेमेटरी ड्रग्स वगैरह से अपना काम चला लेते हैं। bronchitis की वजह बैक्टीरिया भी हो सकते हैं या फिर इंसान का एक्सपोजर हो, देखा पोल्यूटेंट से, जैसे केमिकल इरिटेंट्स, ऐसे केमिकल्स जो हमारी एपिथेलियल लाइनिंग के सेल्स को इरिटेट करें। अच्छा, अब वो केमिकल इरिटेंट्स ज्यादातर टोबैको स्मोक में भी मिलते हैं। कभी-कभी मेरे सामने कोई भी सिगरेट पी रहा हो तो उसके धुएं से भी मुझे कई दफ़ा यानी बहुत कम डिग्री का bronchitis हुआ है। तो रिमेंबर that, smoking नहीं करनी और टोबैको स्मोक से भी बचना है। अगर कोई दूसरा पी रहा है तो उससे भी बच के रहना है। मेरा बच्चा, there are two major bronchitis. Bronchitis की दो इकसाम हैं, एक है एक्यूट और दूसरा है क्रॉनिक। हाँ जी, कितने टाइप्स हैं bronchitis की? bronchitis की टू टाइप्स हैं, number one acute and number two chronic. जो एक्यूट वाला है ना बेटा, acute means severe but for some time. Acute bronchitis usually lasts about two weeks. तो मैंने कहा था ना it is for some time, तो पता लगा ये दो हफ्ते तक रहता है और दो हफ्ते के बाद पेशेंट रिकवर करना शुरू कर देता है और ब्रोंकाई और ब्रोंकियोल्स को कोई परमानेंट डैमेज नहीं पहुंचता। ब्रोंकाई और ब्रोंकियोल्स को कोई परमानेंट डैमेज नहीं पहुंचता। लेकिन मेरा बेटा क्रॉनिक bronchitis है severe and last for long time.
तो बच्चों, क्रॉनिक bronchitis में the bronchi develop chronic inflammation जो जाती ही नहीं है, दवाइयों से भी कोई फर्क नहीं पड़ रहा होता। It usually last for three months to two years. तो क्रॉनिक bronchitis बेटा तीन महीनों से लेकर दो सालों तक रहता है। फिर ना कहना खबर ना हुई। Very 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 important. What are the two types of bronchitis? तो मेरे बच्चों ने एक्यूट bronchitis और साथ क्रॉनिक bronchitis का जिक्र करना है। तो क्रॉनिक bronchitis जो है ये तीन महीनों से लेकर दो सालों तक रहता है, जबकि जो एक्यूट bronchitis है वो दो हफ्तों तक जारी रहता है। बच्चों, bronchitis के जो सिम्टम्स हैं वो इंक्लूड करते हैं कफ, खांसी, माइल्ड वीजिंग। बेटा वीजिंग साउंड्स वो होती हैं कि जब हम सांस लेते हैं तो सांस लेते हुए म्यूकस की वजह से हमारे सांस के दौरान सीटियों की आवाजें आती हैं, विस्लिंग साउंड्स आती हैं बेटा। तो माँ बाप को पता लग जाता है कि कहीं गड़बड़ है। पहले वो पूछते हैं कि सीटियां तुम खुद मार रहे हो, आगे से आप कहते हो कि नहीं पापा मैं सांस लेता हूँ, तो सांस में खुद ही सीटी, सीटियों की आवाजें आती हैं, that is whistling sounds. Wheezing, fever हो जाता है, चिल्स होते हैं, चिल्स से मुराद इंसान कांपता है, एंड शॉर्टन्स ऑफ ब्रीथ। बेटा नॉर्मली हम 16 टू 20 टाइम्स ब्रीथ करते हैं ना वन मिनट में। इसमें क्या होता है कि सांस छोटी हो जाती है और पर मिनट हम ज्यादा सांस लेते हैं, पर मिनट में 16 टू 20 टाइम से इंक्रीज हो जाता है। स्पेशली अगर हम कोई हार्ड एक्सरसाइज वगैरह कर रहे हैं तो सांस एबनॉर्मली, एबनॉर्मली फूल जाता है सांस और ब्रीदिंग मूवमेंट तेज हो जाती है। तो ये थे सिम्टम्स। मेजॉरिटी ऑफ पीपल में बहुत सारे लोग bronchitis के सिम्टम्स शुरू शुरू में पता ही नहीं लगते, और जब क्रॉनिक bronchitis के सिम्टम्स पता लगते हैं तो तब बेटा काफी ज्यादा बिगाड़ हो चुका हुआ होता है अंदर। और यहाँ बुक में ये भी लिखा है कि majority of people diagnosed with chronic bronchitis जो है वो वो होते हैं जिनमें इम्यूनिटी ज़रा कम हो, तो वो है 45 इयर्स ऑफ एज या उससे भी ज़्यादा के। ठीक है, तो ये उम्र रसीदा लोगों में bronchitis ज़्यादा होता है, जबकि एक्यूट किसी भी एज में हो सकता है। अब मेरे बच्चों अगली बीमारी आई emphysema. बेटा हमें मालूम है कि ये है bronchitis की ही ये डायग्राम है, तो देखें इसमें फिर अंदर म्यूकस भरी पड़ी है। क्या भरी पड़ी बेटा? म्यूकस। डन। अच्छा जी, तो अब हम देख रहे थे emphysema. बेटा emphysema में ये देखें, ये नॉर्मल एल्वियोलाई हैं, these are normal alveoli. तो एल्वियोलाई जितना बबली चॉकलेट के डिजाइन की तरह के होंगे, that is Babli chocolate से मुराद जितने ज्यादा ऊपर बबल्स बने हुए होंगे एयर सैक के, और अंदर जितना ज्यादा इसकी तहें होंगी उतना ही ज्यादा एल्वियोलाई का सरफेस एरिया इंक्रीज हुआ होगा। लेकिन बेटा अगर ये बल, ये तहें खुल जाएं, ये देखें यहां पर ये खुल गए हैं, इसकी शेप भी खराब हो चुकी है, और जब अंदर ये खुल जाएंगे तो क्या होगा, एक तो रेस्पिरेटरी सरफेस एरिया भी कम हो जाएगा। रेस्पिरेटरी सरफेस एरिया जब कम हो जाएगा तो किसी वक्त ये होगा कि जब हम एक्सहेल करेंगे हवा को तो वही पुरानी वाली कार्बन डाइऑक्साइड वाली एयर लंग्स में ट्रैप भी हो जाती है बेटा, और एक्सहेलिंग के दौरान हंड्रेड परसेंट जो है वो जो हवा है वो बाहर नहीं निकल पाती और मोस्टली हवा अंदर ट्रैप्ड हो जाती है। तो बेटा एल्वियोलाई की लाइनिंग का, एल्वियोलाई की लाइनिंग के डैमेज होने को emphysema कहते हैं। बेटा वेरी इंपॉर्टेंट डिजीज है, बोर्ड में कई दफा आई है। तो what is emphysema? Emphysema is the destruction, destruction से मुराद डिस्ट्रॉय होना of the walls of the alveoli. तो एल्वियोलाई की जो वॉल्स हैं, जो मेम्ब्रेन है, वो डिस्ट्रॉय हो रही है।
नतीजा क्या नतीजा है? It results in larger air sacs. देखा उसके बल खुल गए हैं, उसके, उसकी जो, उसकी जो इन्वेजिनेशंस थी वो खुल गई हैं। ये देख लें कि ये जो बल थे ये खुल गए हैं, उसकी वजह से ये जो बबली चॉकलेट का जो डिजाइन था वो प्लेन चॉकलेट बन, बनने जा रही है, ठीक है ना बेटा। तो उससे सरफेस एरिया कम हो जाएगा। तो क्या होगा? It will cause less surface area for gaseous exchange. तो गैसियस एक्सचेंज का सरफेस एरिया बहुत कम हो जाएगा। एज लंग टिश्यू ब्रेक्स, जैसे लंग टिश्यू टूटेगा, the lungs do not come back to their original shape after exhalation. तो देखा एक्सहेलेशन किसे कहते हैं कि जब हम लंग्स में से हवा को अपनी बॉडी से बाहर निकाल रहे हों, तो एक्सहेलेशन के दौरान क्या होगा कि लंग्स अपनी ओरिजिनल शेप में नहीं आएंगे। तो उससे क्या होगा, so air can not be pushed, air को पुश नहीं किया जा सकेगा, और वो वही कार्बन डाइऑक्साइड वाली air will get trapped in the lungs, और लंग्स में वो ट्रैप्ड रहेगी। बच्चा, सिम्टम्स ऑफ emphysema क्या है कि हमें कैसे पता लगेगा कि हमें emphysema हो गया है? तो उसमें अगेन सांस फूलेगी, number of breathing per minute तेज हो जाएगी, ब्रीदिंग मूवमेंट्स तेज हो जाएंगी, रेट ऑफ ब्रीदिंग बढ़ जाएगा। उसके बाद हम थके थके महसूस करेंगे, that is fatigue हो जाएगी। फिर हमें बार बार रेस्पिरेटरी इन्फेक्शंस होंगे, हमें बार बार रेस्पिरेटरी इन्फेक्शंस होंगे और वेट लॉस हो जाएगा, तेजी से हमारा वजन गिरेगा। बेटा emphysema में भी by the time symptoms of emphysema appear, जब तक emphysema के सिम्टम्स अपीयर होते हैं बच्चों, the patient has usually lost 50% to 70% of his or her lung tissue. वो अपना 50% या 70%, 50% से 70% तक अपने लंग्स के टिश्यू को लॉस कर चुका होता है बेटा, इतना सिवियर डैमेज हो गया होता है। The level of oxygen in the blood may get so low, और ब्लड में ऑक्सीजन का लेवल भी इतना कम हो जाता है that it causes serious complications, और सीरियस कॉम्प्लिकेशंस हो जाती हैं।
अगली बीमारी आई बेटा pneumonia. Pneumonia is an infection of lungs. Pneumonia lungs का इन्फेक्शन है। कोविड 19 जो है वो भी pneumonia जैसी ही डिजीज है बेटा। If this infection affects both lungs, अगर दोनों लंग्स में इंफेक्शन हो जाए तो that will be called double pneumonia. तो ये शॉर्ट क्वेश्चन बोर्ड में पूछ लेते हैं कि what is pneumonia and what is double pneumonia. तो डबल pneumonia क्या है कि अगर दोनों लंग्स इन्फेक्टेड हो जाए तो it will be called double pneumonia. The most common cause of pneumonia, pneumonia की जो कॉमनेस्ट कॉज है वो है बैक्टीरियम जिसका नाम है स्ट्रेप्टोकोकस नमूनी। स्ट्रेप्टोकोकस नमूनी, ठीक। बैक्टीरिया के अलावा बेटा सम वायरल, कुछ वायरसेस भी जो इन्फ्लुएंजा वायरस की फैमिली से ताल्लुक रखती हैं वो भी pneumonia की वजह बन सकती हैं। इसके अलावा अगर लंग्स में कोई फंगल इन्फेक्शंस हो गए हैं तो वो भी pneumonia कर सकते हैं। तो फंगल इन्फेक्शंस, कुछ वायरल इन्फेक्शंस और बैक्टीरियल इन्फेक्शंस वजह है pneumonia की। जब ये कॉजेटिव ऑर्गेनिजम्स एंटर होते हैं एल्वियोलाई में, जब ये कॉजेटिव ऑर्गेनिजम्स एंटर होते हैं एल्वियोलाई में, तो वो ये बैक्टीरिया, ये वायरस, ये फंजाई वहाँ बैठ जाते हैं और वहाँ पर बैठकर, वहाँ सेटल होकर अपनी तादाद बढ़ाते हैं। मतलब इनमें सेल डिवीजन वगैरह होती है, ये अपनी तादाद बढ़ाते हैं। ठीक, वायरस तो सेल्स पर अटैक कर लेती है, फिर हमारे सेल्स के अंदर घुसकर अपने आप को मल्टीप्लाई करती है। तो ये causative agent start they break the lungs tissue and the area becomes filled with fluid and pus. और जो लंग्स के जो टिश्यू हैं वो फ्लूइड और पस से भर जाते हैं, फ्लूइड और पस से भर जाते हैं। तो ये देखें, ये pneumonia में हुआ जनाब। एक तो सूजन हो गई है और उसके बाद फ्लूइड और पस से भर गया है। ये देखें, एक तो इन्फ्लेमेशन है pneumonia में और फिर अंदर एल्वियोलाई में, ब्रोंकाई में पस पड़ जाती, ब्रोंकियोल्स में।
They break the lung tissues, lung के टिश्यूज को ब्रेक करते हैं, सेल्स को डैमेज करते हैं, सेल्स को किल कर देते हैं, and the area becomes filled with fluid and pus. The symptoms of pneumonia include cold, बेटा सर्दी लगती है, और सॉरी कोल्ड से मुराद नाक से और खांसी में जबरदस्त किस्म का फ्लेम आता है। फ्लेम से मुराद स्प्यूटम, स्प्यूटम से मुराद बलगम निकलती है, गाढ़ा mucus. That is followed by high fever. तो पहले बेटा नजले वाली, कोल्ड मतलब नजले वाली फीलिंग्स और उसके नजले वाले सिम्टम्स, उसके बाद हाई फीवर, तेज बुखार हो जाता है, शिवरिंग, इंसान कांपता है, और उसके बाद खांसी होती है और खांसी में जबरदस्त स्प्यूटम प्रोडक्शन होती है। स्प्यूटम से मुराद बलगम निकलती है। ठीक। Patients may become short of breath, सांस फूल जाता है, रेट ऑफ ब्रीदिंग बढ़ जाता है, पर मिनट हम ज्यादा टाइम्स ब्रीथ करना शुरू कर देते हैं। पेशेंट का जो स्किन का कलर है, पेशेंट का जो स्किन का कलर है, it may change and become dusky. Dusky से मुराद फेडेड, फेडेड कलर हो जाएगा स्किन का, या फिर पर्पलिश हो जाएगा। जिस तरह कोई जोर से कहीं मारे तो वहां नील नहीं पड़ जाता, तो नील क्या होता है वो, खैर वो एक अलग चीज है हीमाटोमा, लेकिन स्किन पर्पलिश होनी शुरू हो जाती है बेटा, and it is due to the poor oxygenation of the blood inside the skin, क्योंकि हर जगह अंदर स्प्यूटम ही स्प्यूटम है, हर जगह अंदर म्यूकस है, तो poor oxygen exchange, gaseous exchange poor level पर चला जाता है बेटा। मेरे बच्चों, वैक्सीन्स की वैक्सीन्स मौजूद हैं, vaccines are available to prevent pneumonia. Pneumonia को रोकने के लिए वैक्सीन्स मौजूद हैं, और लेकिन ये वैक्सीन सिर्फ और सिर्फ बैक्टीरियल pneumonia के लिए अवेलेबल हैं, लेकिन फंगल और वायरल pneumonia में ये वैक्सीन्स काम नहीं करती। अगर तो वजह स्ट्रेप्टोकोकस निमोनी है, यानी बैक्टीरियल अगर कॉज है, तो antibiotics are used in the treatment. इसके ट्रीटमेंट में फिर हम एंटीबायोटिक्स यूज करेंगे जो स्ट्रेप्टोकोकस निमोनी को जाकर खत्म कर देंगी। ठीक, तो बैक्टीरियल pneumonia का ट्रीटमेंट हम एंटीबायोटिक से कर सकते हैं।
Prior to the discovery of the antibiotics, बेटा प्रायर से मुराद पहले, एंटीबायोटिक्स की डिस्कवरी से पहले यकीन करें कि अगर पेशेंट्स के तीन हिस्से बना दें तो एक हिस्सा pneumonia से मर जाता होता था। ये इतनी मोहलिक बीमारी थी कि अगर हम पेशेंट्स के तीन हिस्से बना दें तो एक हिस्सा pneumonia की वजह से पेशेंट्स का मर जाता था। ये इतनी सीवियर बीमारी होती थी। आज के लेक्चर की हमारी लास्ट बीमारी वो है asthma. इसको आपने asthma नहीं कहना, इसको कहना है asthma. बेटा asthma is a form of allergy. Allergy क्या होता है कि अगर हम कोई केमिकल इरिटेंट्स सूंघ लें या हमारे रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट में चले जाएं तो हमारे सेल्स को उन केमिकल से इरिटेशन हो और हमारे सेल्स अपना इमरजेंसी मोड ऑन कर लें और वहां इन्फ्लेमेशन हो जाए। Asthma is a form of allergy in which there is inflammation के हमारे ब्रोंकाई में इन्फ्लेमेशन हो जाती है और हमारे ब्रोंकाई प्रोड्यूस करना शुरू कर दें ज्यादा सारी म्यूकस और सूजन हो जाए और सूजन की वजह से narrowing of the air airways हो जाए, नैरोइंग ऑफ the Airways हो जाए, ठीक। तो इसकी जो इन्फ्लेमेशन है उसकी वजह एलर्जेंस हैं, उसकी वजह एलर्जेंस हैं। Asthma के जो पेशेंट्स हैं उनके ब्रोंकाई और ब्रोंकियोल्स सेंसिटिव होते हैं डिफरेंट एलर्जेंस से। एलर्जेंस क्या होते हैं? एलर्जेंस हैं allergy causing factors. For example, हमें डस्ट से एलर्जी हो सकती है, हमें धुएं से एलर्जी हो सकती है, that is smoke. कई लोगों को परफ्यूम से एलर्जी होती है और पॉलन्स। तो बेटा जब स्प्रिंग सीजन आता है तो हवा में जब फूल खिलते हैं यानी गार्डन्स में, तो उन फूलों से निकलने वाले जो पॉलन ग्रेन्स होते हैं अगर वो हमारे सांस के जरिए हमारे ब्रोंकाई और ब्रोंकियोल्स तक पहुंच जाए तो वहां एलर्जी कॉज कर सकते हैं। पॉलन एलर्जी भी बोलते हैं इसको, pollen allergy. When exposed to any such allergens, जब इंसान ऐसे एलर्जन से एक्सपोज होगा तो जो सेंसिटिव एयरवेज हैं वो फौरन से पहले रिस्पॉन्स शो करेंगे। मैंने कहा ना हमारे सेल्स रिएक्ट करेंगे, उससे क्या होगा कि फौरन से पहले कॉन्स्ट्रिक्शन हो जाएगी। कॉन्स्ट्रिक्शन कहते हैं टाइटनेस।
कॉन्स्ट्रिक्शन का मतलब टाइटनेस हो जाएगी। इन दिस कंडीशन, इस कंडीशन में asthma की the patient feels difficulty in breathing, patient को सांस लेने में बड़ी दिक्कत पेश आती है, बड़ी मुश्किल पेश आती है। एंड बेटा एक इंसान से दूसरे इंसान asthma के सिम्टम्स वैसे काफी वेरी भी करते हैं। वेरी से मुराद हर इंसान को सेम सिम्टम्स नहीं होते, डिफरेंट इंसानों को डिफरेंट सिम्टम्स होते हैं asthma के। लेकिन जो मेजर सिम्टम्स हैं और जो कॉमन है वो है सांस का फूल जाना, that is shortness of breath, specially with exertion, यानी हल्की सी सीढ़ियां अगर उतर ली हैं या चढ़ ली हैं तो उस दौरान बहुत ज्यादा शॉर्टनेस ऑफ ब्रीथ, सांस फूलेगा, ब्रीदिंग रेट इंक्रीज होगा, या फिर रात के वक्त सोते हुए या सोने से पहले रात के वक्त उसका सांस फूल जाएगा। वीजिंग साउंड्स आएंगी। मैंने आपको कहा था वीजिंग साउंड्स क्या होती हैं, सांस अंदर ले जाते वक्त या बाहर निकालते वक्त जो सीटियों की आवाजें आती हैं, that is whistling sounds when breathing out. खासकर जब हम ब्रीथ आउट करते हैं तो जो सीटियों की आवाजें आती हैं अंदर मौजूद स्प्यूटम प्रोडक्शन की वजह से या म्यूकस की वजह से, ठीक। उसके अलावा कफ, बहुत ज्यादा खांसी होती है और चेस्ट में टाइटनेस महसूस होती है, ऐसे जैसे चेस्ट में लंग्स जो हैं उनमें स्पेस खत्म हो गई है। Got it? The chemicals, फिर डॉक्टर्स इलाज इसका कैसे करते हैं, इसका ट्रीटमेंट ये है, the chemicals with ability to dilate, बेटा जो अंदर ब्रोंकियोल्स और ब्रोंकाई की वॉल्स की इन्फ्लेमेशन को जो कम कर सकें, एंटी इन्फ्लेमेटरी, और उन्हें खुला कर सकें। खुला करने की इंग्लिश होगी डायलेट करना। डायलेट का मतलब क्या है? खुला करना। तो बेटा the chemicals with the ability to dilate the bronchi and bronchioles, the bronchi and bronchioles are used in the treatment of asthma. So such medicines are given in the form of inhalers. Inhalers आपने देखा होगा कि कई लोग मुंह खोलकर तो अपने जेब में से एक स्प्रे सा निकालते हैं और अपने मुंह में स्प्रे कर लेते हैं। वो स्प्रे असल में इनहेलर्स होते हैं। लें जी, आज का लेक्चर बेटा यहाँ खत्म हुआ। Thank you so much.
जीते रहिए और अल्लाह करीम आपको हर वबाई मर्ज से दूर रखे और अल्लाह पाक आपको हमेशा खुशियाँ अता करे। अगर आपको बेटा मेरे मेरा चैनल अच्छा लगता है, अगर आपको यहाँ से समझ आती है तो अपने दोस्तों को लिंक्स भेजें ताकि वो ज़्यादा से ज़्यादा मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ बेल आइकॉन का बटन ज़रूर दबाएं ताकि आपको बर वक्त आपकी वीडियो आप तक पहुंच सके। और अगर आप थोड़ा सा भी मुस्तफ़ीद होते हैं तो लाइक का बटन लाजमी दबाया करें। ठीक है मेरा बेटा, थैंक यू सो मच मेरे बच्चों, जीते रहिए, खुदा हाफिज़।